क्लास नाइन्थ एक्सरसाइज 2.5, क्वेश्चन नमर 8, पार्ट 1, फेक्टराइज 8A क्यूब प्लस B क्यूब प्लस 12A स्क्वेर बी प्लस 6AB स्क्वेर इन प्लेस ओप 8A क्यूब, वी विल राइट 2A in ब्रेकेट हॉल क्यूब, ब्रेकेट लगाकर हॉल क्यूब लिखेंगे, प्लस B क्यूब, और यह जो आगे दोनों हैं, इन दोनों की जगा हम क्या लिखें, उसके लिए पहले हम फार्मूला देखेंगे, यह है A क्यूब, यह हमने A क्यूब लिख दिये, यह कौन हो सकता है, प्लस B क्यूब, आगे फार्मूला है, प्लस 3AB into A प्लस B, is equal to A प्लस B, होल क्यूब, तो अब हम को आगे लिखना है 3AB, 3, A की जगे 2A लिखेंगे, यहां से देख लेंगे, क्यूब से क्यूब कैंसिल, तो A की जगे 2A बचेगा, और इस B की जगे हम क्या लिखेंगे, यह जो B है, तो यह देखो, यह capital B cube is equal to small cube, क्यूब से क्यूब कैंसिल, तो capital B B के equal है, उसके बाद into A plus B, A की जगे 2A और B की जगे B, तो यह जो formula है पुरा, किसके equal है, A plus B whole cube के, अब यह formula तब ही लगेगा, अगर इनकी bracket में जो दोनों number N से multiply, उंपर वालों से match कर जाए तो, तो 3, 2, 6, A, B की 2A से multiply करो, 12A square B भी आ रहा है, 3, 2, 6, A, B को B से multiply करो, plus 6A B square आ रहा है, तो multiply match हो गी, तो इसका मतला, यह जो पूरी left hand side है, यह उपर वाले के equal है, और यह पूरी left hand, इस left hand side के equal है, और यह formula की जो left hand है, वो A plus B whole cube के equal है, तो इसका मतला, यह पूरी line A plus B whole cube के equal होगी, A की जगए हम 2A लिख देंगे, B की जगए B, और यह power whole cube, 3 times लिख देंगे, answer आजएगा, यह तीनों factor है, इस polynomial के है, तीनों के अगर हम multiply करें, तो यही answer आएगा, second part, 8A cube की जगए लिख देंगे, 2A whole cube, minus B cube की जगए bracket में, B cube, और यह दोनों कौन हो सकते हैं, उसके लिए formula लिखेंगे, A cube, minus B cube, आगे क्या होता है, formula में, minus 3A B into A minus B is equal to A minus B whole cube, तो यह minus 3A B को हम कैसे लिखेंगे, तो minus 3 लिख दिया, A की जगए 2A, कैसे लिखा, देखो, इस दोनों में, A cube is equal to 2A cube, cube से cube cancel, A की जगए 2A, और उसके बाद, यह minus B cube, minus small B cube के equal होगा, minus से minus cancel, cube से cube cancel, तो capital B, B के equal होगा, तो capital B की जगए B लिखेंगे, तो यह minus 3A की जगए 2A, capital B की जगए small B, A minus B की जगए 2A minus B, equal to क्या formula में क्या right side में, A minus B whole cube, अब यह formula तब ही लगेगा, अगर इसकी multiply इससे करें, और यह आए, और इसकी multiply इससे करें, और यह आए, तो 3 to 6A, B को 2A से multiply करो, minus 12A square भी आ रहा है, और minus 6A, B को minus B से multiply करो, plus 6A, B square आ रहा है, तो A minus B whole cube फर्मना लगेगा, A की जगए लिखेंगे 2A, minus की जगए minus, और B की जगए, capital B की जगए small B, और bracket लगा कर whole cube, 3 times लिखेंगे 2A minus B, 2A minus B, 2A minus B, these are the factors of polynomial, similarly we can do third part, 27 की जगए लिखेंगे 3 cube, minus 125A cube की जगए लिखेंगे 5A whole cube, और इन दोनों की जगए लिखेंगे minus 3A into B into A minus B, जैसे की उपर वाले question में किया था, इन दोनों को, इन 33995 जब 45A की 3 से multiply करो, minus 135 आ रहा है, और minus 45A की minus 5A से multiply करो, plus 225A square आ रहा है, तो यह formula किसका होता है, Q minus B Q minus 3A B into A minus B, यह होता है, A minus B whole cube, यहनिके 3 minus 5 whole cube, 3 times लिखेंगे 3 minus 4 A, 3 minus 4 A, 3 minus 4, these are the factors of this polynome, 64A cube की जगे लिखेंगे 4A cube, part 4 कर रहे हैं, 27B cube की जगे 3B bracket में लिखेंगे, और यह minus तो यहां लिखेंगे ही, और इन दोनों की जगे का लिखेंगे, A cube, यह A cube है, यह minus B cube है, क्या हो सकता है, minus 3A into B, A कोन है 4A है, और B कोन है 3B है, तो 3 into A into B, 3 into 4A into 3B, bracket में A minus B, 4A minus 3B, तो इन तीनों को 4A से multiply करो, यह आएगा, और इन तीनों को minus 3B से multiply करो, यह आएगा, तो मैच करने के बाद हम यह लिख सकते हैं, A minus B whole cube, 4A minus 3B whole cube, 3 times लिखेंगे, 4A minus 3B into 4A minus 3B into 4A minus 3B, अब आते हैं, फिफ्थ पार्ट पर, 27P cube minus 1 upon 2, 16 minus 9 upon 2B square plus 1 upon 4B, तो यह हो सकता है A cube, यह कौन हो सकता है, minus B cube, और आगे दोन हो सकता है, minus 3AB into A minus B is equal to A minus B whole cube, तो 27P cube की जबे लिख लेंगे 3P cube, पहले हम लेट साइड पूरी करेंगे, फर्मुले की, 1 upon 216 की जगा लिखेंगे, minus 1 upon 6 cube minus 3AB, minus 3 into A की जगा है 3P, B की जगा 1 upon 6, और इंटू A minus B, A की जगा है 3P minus B की जगा 1 upon 6, तो इन तीनों को इससे मल्टिप्लाई करो, यही आ रहा है, और इन तीनों को भी इससे मल्टिप्लाई करो, यही आ रहा है, तो फर्मुला लगेगा, A minus B whole cube, A की जगा 3P, B minus B की जगा 1 upon 6, all cube, 3 times लिख देंगे, आंसर आजाएगा, Question No.9, Part 1, Prove that x cube plus y cube is equal to, अधा x plus y into x square minus x y plus y square, तो यह left side है, और यह है right hand side, प्रूव करना है कि left hand side, right hand side का equal होगी, तो left side को तो हम आगे simplify करनी सकते हैं, तो इसलिए पहले हमने RHS, right hand side ले लिए है, x plus y into x square minus x y plus y square, तो पहला काम है, x को x square से multiply, x cube जएगा, multiply में power head होती है, x को minus x y से multiply, एक plus आएगा, minus है तो minus आएगा, दोनों में x है, तो x square और यह y, उसके बाद x को multiply करेंगे, plus y square से, दोनों positive हैं तो plus हाईगा, plus x y square, उसके बाद हम plus y को multiply करेंगे, x square से, दोनों positive हैं तो plus x square y, पहले x square लिखेंगे, पिर y, अलफा बेटिकल में, पहले x लिखना चाहिए, पिर y, य गो माइनस x, y से मुल्टिप्लाइ करेंगे गर पलस माइनस x और y इंटु बाइ y sqeer फिर उसके बाद पलस y को y sqeer से मुल्टिप्लाइ करेंगे पलस y k 화ym दोनो पॉसिटीव है तो पलस लगेगा अब यह माइनस x sqeer y है यह स्प्राइब सकापयार्व माहिने अंको प्रोव करना था सिमीलियरली सेक्टल में भी मंको करना है कि XQ minus YQ equal होगा X minus Y into X square plus XY plus Y square के proof left side को solve करनी सकते इसलिए पहले हमने RHS को ले लिया X minus Y into X square plus XY plus Y square तो पहले हम X को X square से multiply करेंगा X cube फिर X को plus XY से multiply करेंगा X square Y फिर X को Y square से multiply करेंगा XY square फिर minus Y को X square से multiply करेंगा minus X square Y minus Y को XY से multiply करेंगा minus XY square फिर minus Y को Y square से multiply करेंगा minus Y cube इसमें plus X square Y और minus X square Y cancel plus XY square और minus XY square cancel बचे के X cube minus Y cube और ये दोनों थे left hand side तो right से शुरू गिया था left हम पहुच गए तो left hand side is equal to right hand side hence proved